A form integration morning to viewers, this is Saurabh from Wap Institute. In this whole video we are delivering the lectures on about HTML form. So let's achieve in Hindi language. Guys, हम web design के रेस्पेक्ट में HTML language के चैप्टर्स को कंटेन कर रहे हैं जिसमें आज हमें इनपुट फील्ड को बनाना सीखना है। गाइज, ये वीडियो प्रीवियस पार्ट का कंटिन्यूएशन है, सो काइंडली इस वीडियो को देखने से पहले आप इसके प्रीवियस पार्ट को देखें, तब इस वीडियो के लेसन्स को अचीव करें। ओके, तो इस वीडियो सीरीज में हमें सीखना है कि हम इनपुट फील्ड बनाते कैसे हैं। इनपुट फील्ड कैसे बनाते हैं, इससे पहले हमें ये जानना होगा कि इनपुट फील्ड क्यों बनाते हैं और इनपुट फील्ड है क्या। तो बेसिकली अगर मुझे अपने यूजर से कोई डेटा कलेक्ट करना है तो उसके लिए हम इनपुट फील्ड का उपयोग करते हैं। इनपुट फील्ड एक राउंडेड रेक्टेंगल शेप है जिसमें यूजर अपनी मर्जी से कुछ टाइप कर सकता है। क्लियर? तो बेसिकली आप इनपुट फील्ड में एक रेक्टेंगुलर शेप बनाते हो जिसमें यूजर अपने माउस से क्लिक करके अपने कीबोर्ड से कुछ टाइप कर पाता है और ऐसा करने से हम उस डेटा को यूजर के द्वारा अपने सर्वर पे रिसीव कर लेते हैं। क्लियर? तो आपने क्या अचीव किया? इनपुट फील्ड का उपयोग हम तब करेंगे जब मुझे यूजर से कोई डेटा कलेक्ट करना होगा। ओके, सो लेआउट के अनुसार कि आप देख रहे हैं कि मुझे अपने यूजर से फर्स्ट नेम और लास्ट नेम के डेटा को कलेक्ट करना है। तो इसके लिए मैं इस लेआउट को किस तरह से बनाऊंगा उसको आपको अचीव करना है। सो सिंपली आप अपने टेक्स्ट एडिटिंग सॉफ्टवेयर को स्टार्ट कर ले। ओके, सबसे पहले आप अपने HTML के कंप्लीट स्ट्रक्चर को राइट कर ले। क्लियर? आप चैप्टर कंटेन कर रहे हो फॉर्म। अगर आपने प्रीवियस चैप्टर नहीं देखा है तो काइंडली इसके प्रीवियस चैप्टर्स को देखें। इनपुट एलिमेंट फॉर्म का ही हिस्सा है, तो आप फॉर्म से रिलेटेड कोडिंग करने के लिए सबसे पहले फॉर्म की बॉडी शुरू करते हैं और फिर आप फॉर्म की बॉडी को बंद करते हैं। क्लियर? और फॉर्म से रिलेटेड जितने भी कोडिंग्स को आपको करनी है उसको आप फॉर्म टैग के बीच में राइट करेंगे। क्लियर? अब मुझे क्या करना है, लेआउट के अनुसार मुझे लिखना है first name. Clear? So simply मैं यहाँ राइट करूंगा फर्स्ट नेम और इसको सेव कर दूंगा। आप इसको प्रीव्यू करके देखिए कि ये किस तरह का दिख रहा है।
यस, हमने जिस तरह से राइट किया है हमारे वेब पेज में प्रीव्यू ऐसा ही हो रहा है। अब मुझे क्या करना है, अब मुझे लेआउट के अनुसार इनपुट फील्ड को इस लाइन में ना बना के अगले लाइन से शुरू करना है। तो इसका मतलब है कि मुझे इस लाइन को ब्रेक करना होगा, यानी कि छोड़ना होगा। क्लियर? सो सिंपली अब आप इनपुट का प्रोग्राम अगर राइट करते हो तो इसका मतलब इनपुट से बनने वाले बॉक्स फर्स्ट नेम के अगले लाइन से आएंगे। ओके, सो इनपुट फील्ड बनाने के लिए आप शुरू करते हो इनपुट टैग को। इनपुट टैग शुरू करने के बाद सबसे पहले आप यूज करेंगे टाइप एट्रीब्यूट का। टाइप एक कंपलसरी एट्रीब्यूट है, इसके बिना इनपुट फील्ड को बनाया नहीं जाता है। टाइप एक एट्रीब्यूट है तो इसका मतलब इसके पास कोई ना कोई वैल्यू होगा। तो आप इस फील्ड को किस प्रकार का डेटा रिसीव करने के लिए बना रहे हो वो आपको लिखना होगा। बेसिकली आप इस इनपुट फील्ड को फर्स्ट नेम के डेटा को रिसीव करने के लिए बना रहे हो, तो किसी का भी फर्स्ट नेम टेक्स्ट डेटा ही हो सकता है, यानी कि किसी का भी फर्स्ट नेम सौरभ हो सकता है, रोशन हो सकता है, कुमार हो सकता है, क्लियर, लेकिन 1 2 3 नहीं हो सकता है। मीन्स अगर किसी का फर्स्ट नेम आप चाहते हो सौरभ, कुमार और रोशन हो, तो वो तो बिलोंग करते हैं टेक्स्ट डेटा से, तो आप क्या डिफाइन करोगे, type is equal to text. इसका मतलब है इनपुट फील्ड से जो भी डेटा रिसीव होंगे वो टेक्स्ट फॉर्मेट में होंगे। क्लियर? अब आप अगले एट्रीब्यूट का उपयोग करोगे, दैट इज नेम। इसका मतलब है आप इस इनपुट फील्ड को किस कंटेंट के लिए बना रहे हो, तो आपने जो इस इनपुट फील्ड को बनाया है वो इस कंटेंट के लिए बनाया है, तो इस कंटेंट का नाम क्या है, फर्स्ट नेम। तो सिंपली आप यहाँ राइट करोगे फर्स्ट नेम। क्लियर? अब सिंपली आप इसको क्लोज कर दोगे। गाइस, इनपुट एक एम्प्टी एलिमेंट है, इसका मतलब इनपुट को हम इस तरह से लॉक नहीं कर सकते हैं। क्लियर? अब लेआउट के अनुसार मुझे बनाना है लास्ट नेम, तो सिंपली मैं फिर से लगाऊंगा ब्रेक टैग। इसका मतलब है कि अगर मैं लास्ट नेम यहाँ लिख देता तो लास्ट नेम यहाँ से शुरू होता, मुझे लास्ट नेम को अगले लाइन से शुरू करनी है, इसलिए मैंने यहाँ पे ब्रेक लगाकर इस लाइन को टर्मिनेट कर दिया, यानी कि छोड़ दिया। अब मैं अगला टेक्स्ट राइट कर रहा हूँ, दैट इज लास्ट नेम। अब लास्ट नेम के लिए जो हमें बॉक्स बनाना है वो फिर अगले लाइन से है, तो इसका मतलब होगा, इसका मतलब है कि मुझे इस लाइन को छोड़ना होगा। तो इस लाइन को छोड़ने के लिए आप उपयोग करोगे ब्रेक टैग का। क्लियर? अब सिंपली आप अपने इनपुट फील्ड को बनाएं, सबसे पहले टाइप एट्रीब्यूट लगा दे और डिफाइन कर दे कि लास्ट नेम में जो डेटा टाइप होगा उस डेटा का प्रकार क्या होगा, टेक्स्ट या नंबर। तो लास्ट नेम, किसी का भी लास्ट नेम कोई टेक्स्ट ही हो सकता है, नंबर नहीं हो सकता है। तो सिंपली आप टाइप एट्रीब्यूट में वैल्यू डिफाइन करोगे टेक्स्ट। क्लियर। अब आप डिफाइन करेंगे नेम एट्रीब्यूट, जिससे आप बताएंगे कि आप इस इनपुट फील्ड को किस कंटेंट के लिए बना रहे हैं। तो इस इनपुट फील्ड को हम बना रहे लास्ट नेम वाले कंटेंट के लिए। तो आप नेम एट्रीब्यूट के वैल्यू में डिफाइन करोगे लास्ट नेम। क्लियर। अब आप इसको प्रीव्यू करके चेक करें। ओके, अब मैं इसमें कुछ राइट कर सकता हूँ। Okay, so guys, input field का मतलब ही है एक ऐसा रेक्टेंगुलर शेप जिसमें यूजर अपने माउस से क्लिक करके कुछ राइट कर सके। इसी को हम इनपुट फील्ड के नाम से जानते हैं। क्लियर। सो गाइज, अगर ये वीडियो आपको समझ में नहीं आया हो तो काइंडली इसके प्रीवियस वीडियो को पहले देखें। हो सकता है आपको फॉर्म समझ में ना आया हो कि फॉर्म क्या होता है। सो, इसका कारण हो सकता है कि आपने प्रीवियस वीडियो को नहीं देखा हो। सो काइंडली मेरे टीचिंग एक्सपीरियंस को प्रमोट करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और मेरे वीडियोज़ को अपने फ्रेंड्स में शेयर करें। So stay tuned to our channel guys and thanks for watching my videos. Have a great day.